नवश्कार महप्रिया आज है 20 अप्रेल खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर मुख्यमात्री नितेश कुमार की क्याबनेट मीटिंग में नौ एजेन्डों पर लगी महर नाइट रफ्यू के नाम पर हीरी सरकार मुख्यमात्री को पत्रे लिकर बिहार पर इस असोसियेशन ने लगाई गुहार प्रवासी मज़़ूरों को भी बिहार में रोजगार को लेकर राज़ट ने पूछे सवार बियरेट की विशेश परीक्षा होई इस थागित अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों के और विस्तार से मुख्यमात्री नितेश कुमार की कैबिनेट बीटिंग में 9 एजेंटों पर लगी मुहर कोविड-19 के बढ़ते संक्रमन के बीच मुख्यमात्री नितेश कुमार ने बीते दिन कैबिनेट मीटिंग बुलाई थी जुसमें एक उलमिलाकर 9 एजेंटों पर मुहर लगाई गए थी जो इसके तहत नालंदा के राजगीर में नेचर सफारी उपी का स्रिजन एवं उसके संचालन के लिए 96 पदों की स्रिजन की स्विक्रती दे दी गई है इसके साथ ही बिहार प्रशास्तिक सिवा के वरिय उप्समाहरता नरेंदरिनात को सिवा सिवा सिवर खास्त कर दिया गया है जो 30 मार्श 2022 तक के लिए अस्थाय रूप से बढ़ाकर 8732 करोड 10 लाख रुपे किया गया है इसके साथ ही समान प्रशास्तिक दियात्रिन के सभी जिलों में अवस्तिस सरकारी अतिति गृत के सुकम संचालन को लेकर परिचारी रसोयों के 151 पदों के स्ट्रिजन की स्विक्रती दे दी गई है बिहार में COVID-19 के मिले 7000 से ज्यादा मामले बिहार में COVID-19 प्रभावितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है स्वास्त बभा की तरफ से मिनी जानकारी के निसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 गंटे में 7487 मामलों की पुष्टी हुई है जो उसके बाद आक्टिव मरीजों की संख्या उन्चास 1527 पर पहुँच गई है इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलो की बात करें इसके साथ ही अगर हम बीते दिन के पिछले 24 गंटे की बात करें तो कुल मिलाकर 2619 मरीज ठीक हो गए है जिसके बाद ठीक होने वाले मरीजों की संख्या 2,88,286 पर पहुँच गई है वधान परिसद में एक और कर्मी ने गवाई अपनी जान बिहार वधान परिसद सच्वाले में कोवड-19 का संक्रवन थमने का नाम नहीं ले रहा है कॉवर-19 के बढ़ते मामलों के बीच बिहार वधान परिसद में एक और कर्मी की जान चलि गई है बिहार वधान परिसद में कामकरने वारे सफाई कर्मी लाल बाबुराम ने दुनिया को अ Алविदा कह दिया है जिसके बाद लाल बाबुराम की गुजर जाने पर परिशत के कारेकारी सभापती अब्धिशनारायन सिंग ने शोक व्यक्त करते विश्व धांजली दी है इसके साथ ही विधान परिशत सचीवाले को 25 अप्रेल तक के लिए बंद कर दिया गया है इससे पहले विधान परिशत में 10 करवियों की जान भी जा चुकी है पिछले दनों एक सहायक की भी COVID-19 के कारण जान चली गई थी बिहार के मधुबनी जिले के नवलक्खा पैलस में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास नवलक्खा पैलस जिसे राजनगर पैलस भी कहा जाता है भारत के बिहार में मधुबनी के पास राजनगर शहर में एक शाही ब्राहन महल है दर्भंगा के महराजा रामेश्वर सिंग द्वारा महल का निर्मान करवाय गया था दर्भंगा महराज के छोटे भाई रामेश्वर सिंग ने 1884 और 1929 के बीश दर्भंगा राज की प्रशाफ्सिक राज़ानी के रूप में सेवा करने के लिए बनवाया था इस परिसर में 1500 एक अडियाने के 610 हिक्टेर शामिल है इसमें देवी देवताओं की ग्यारह मूर्तियां और कई के लिए और महल शामिल है 1934 के बिहार नेपाल भूकंप के दौरान इसे महत्वपुन छती हुई और इसका पुनर निर्मान कभी नहीं हुआ मेवालाल चौधरी के गुजर जाने पर सीअम नितीश और तेजस्वी आदव ने जताया दुख बीते दिन विहार में एक दिल दहलाने वाली ख़बर सामने आई जब एक दिन के मंत्री मेवालाल चौधरी ने दुनिया को अलविदा कह दिया ये वो ही मेवालाल चौधरी थे जुन्होंने बिहारवधान सभा में सिक्षा मंत्राले का कारेभार सौपा गया था लेकिन विपक्ष की आलोचनाओं के बाद उन्हें एक दिन में ही हटा दिया गया था हाला कि उन्होंने अब दुनिया को अलविदा कह दिया है जिसकी बाद पूरी राजुनेतिक गल्यार में शोक की नहर देखने को मिल रही है इसी करम में मुक्यमंत्रि नितीश कुमार ने सिक्षा मंत्री एवं विधायक मेवालाल चौधरी के गुजर जाने पर गहरी शोक संबेद नाव्याक थी है इसकी साथ ही नेता प्रतिपक्ष तिजस्वी बिहार में डियलेट की विशेश परिक्षा हुई स्थागित बिहार में COVID-19 की दूसरी लहर देखने को मिल रही है जिसकी कारण पढ़ाई लिखाई एक बार फिर से इस थागित नजर आ रही है इसे बीच कई परिक्षाओं के आयोजन को स्थागित कर दिया गया है जिसके अब डियलेट की विशेश परिक्षा को स्थागित करने का फैसला सुनाया गया है जिसके तहीं 26-30 अप्रेल तक होने वाले डियलेट के विशेश परिक्षाओं का आयोजन 26-30 अप्रेल के बीच अब नहीं होगा इससे पहले COVID-19 के बढ़ते माहाल को देखते वे CBSE और ICSE की दसवी की परिक्षा रद कर दी गई और 12 वी की परिक्षा को स्थागित कर दिया गया है इसके साथ ही कंपार्टमेंटल परिक्षा को भी स्थागित करने का फैसला सुनाया गया है सेना में सैनिक जीडी पद के लिए 10 वी 12 वी पास के लिए निकाले गई रखतियां सेना में सैनिक यानिक सिपाही जीडी बनकर देश की सेवा करने का होसला रखने वाली युमाओं के लिए इंडिन आर्मी सुनहराफ सर लेकर आया है यह भरती हर्याना के जिलों यानि अमबाला कैथर करनार कुरुक शेतर यमुनानगर पंचकुला और चंडिगर के लिए युमाओं के लिए है जिसका आयो जुन साथ जून 2021 से 25 जून 2021 सक तेजली स्पोर्ट्स कॉंपलेक्स यमुनानगर में होगा इस भरती में भाग लेने वाले अभिर्थियों को सेना की वबसाइट जॉन इंडिनार्मी.nice.in पर अपना रजिस्ट्रेशन आठ अप्रेल से 22 मई 2021 तक कराना होगा सेना की भरती नोटिफिकेशन के अनुसा 23 मई को अभिर्थियों को उनके रजिस्टर और इमेल पर अड्मिट कार्ड भीज़ू जाएंगे बरती COVID-19 मामलों की बीच पटना हाई कोर्ट में नियाई कारे स्थागित COVID-19 के मामलों ने एक बार फिर से परिशानी बढ़ा दी है जिसके कारण कई संस्थानों पर ताला लगा दिया गया है इसक्रम में विहार में COVID-19 की दूसरी लहर देखने को मिल रही है जिसको देखते हुए उनीस अप्रेल से 24 अप्रेल तक पटना हाई कोर्ट में कोई भी नयाई कारे नहीं करवाय जाएगा हाई कोर्ट प्रसाशन की तरफ से जारी किये गए नोटिस में इस बात की जानकारी दी गई है और कहा गया है कि विशेश परिस्थती के मामलों की सुनवाई के लिए दो खंड पीठ गठित किये गए है इन खंड पीठ की अधिक्ष्टा जस्टिस शिवाजी पांडे और जस्टिस चक्रधारी शरन सिंग करेंगे सिवल मामलों की सुनवाई के लिए दो एकल पीठ बने हैं जिसमें जस्टिस विकास जैन और जस्टिस ए अमनुल्ला सुनवाई करेंगे बिहार के गई जिलों में हो रहा है सरक निर्मान के इंडिस सरकार ने दूसरे चरन में 580 किलोमेटर सरकों के निर्मान का बिहार में फैस्टा लिया है जिसकी सूशा पत्निर्मान विभा के अधिकारियों ने दी है सरक निर्मान करवाने के क्रम में तीन उग्रवाद प्रभाविजिले नवादा जमूई और रहतास में सरक का जाल बचाय जा रहा है 1682 मीटर पुल का भी नर्मान करवाय जाएगा और 27 पुल भी बनाय जाएगे इसके साथ ही 50 पथ नर्मान की योजना को मन्जूरी दे दी गई है पथ नर्मान विभा की तरफ से मिली जानकारी के नुसार बिहार में पहले चरण में गया और अंगाबाद बंका जमूई और मुजफरपुर में 64 पथ नर्मान के पैकेज पर काम चल रहा है जिसकी स्विक्रती केंद्र ने पहले ही दे दी है इसके तहट 1038 किलोमीटर लंबाई में उगरवाद प्रभाविजिलो में सरक का नर्मान चल रहा है इसमें 41 पुलो का भी नर्मान हो रहा है आज बिहारी पैचान में हम बात करेंगे शुलपाश शुकला के बिहार में प्रतिभाव की कोई कमी नहीं है समय समय पर बिहारी प्रतिभाव ने बिहार का मान बढ़ाने का काम किया है इसी क्रम में आज हम बात करेंगे शुलपा शुकला के शुलपा शुकला का जम बिहार के वैशाली जुले में हुआ था शुलपा शुकला एक भारतिय फिल्म और थेटर अभिनेत्री है वो 2007 की स्पोर्ट्स ट्रामाज शक्दे में अपनी भूमिकाओं के लिए जानी जाती है उतका भाई तेंजिन ट्रिय दर्शी एक बहुत भिखशुक है और उतकी बहन एक वकील है नाइट कर्फियों के नाम पर घिरी सरकार बिहार में COVID-19 का संख्रम अतेजी से बढ़ता ज़ार है जिसके कारण ही बिहार सरकार ने एहतियाती कदम उठाते वे बिहार में नाइट कर्फियों लगाने का एलान किया था हाला कि बिहार सरकार के इस फैसले से सरकार खुद ही घिरती नज़रा रही है जिसको लेकर भाजपा के प्रदेश रध्यक संजी जैस्वाल ने सवाल खड़े कर दिया है वही राज़त और कॉंग्रस ने सरकार को घेरनी की कोशिश की है राज़त प्रवक्त अमरतु जेतिवारी ने इसे अजीबो करीब फैसला बताया है वही भाजपा निता संजी जैस्वाल ने कहा है कि आज बिहार सरकार ने बहुत सारे फैसले ही है जो परिस्थिती में बहुत ही अनिवार है कोई विशेशक ये तो नहीं हो लेकिन फिर भी या समझ नहीं पा रहा हूं कि रात का कर्फिय लगाने से कोविड-19 वायरिस का प्रसार कैसे बंद होगा वहीं कॉंग्रस ने ता अजीच शर्मा ने कहा है कि सरकार का यह फैसला हास्यपद है मुख्यमंतरी को पत्रडिक कर बिहार पुलिस असोसियेशन ने लगाई गोहार बिहार में कोविड-19 के मामलों ने इस सारे रिकॉर्ड थोड़ दी है आम से लेकर खास तक इसकी चपेट में आ रहे है इसे बीच पुलिस के अधिकारियों और कॉंस्टिबल की जान भी COVID-19 के कारण चली गई है इसे बीच बिहार पुलिस असोसियेशन ने हाली में मुख्यमंतरी नितीश कुमार को एक पत्र ज़़वारी किया है इसके साथ ही बिहार पुलिस असोसियेशन ने कहा है कि मुख्यमंतरी नितीश कुमार का यह करता वे है कि संकट पे अपने पुलिस परिवार के सदस्यों के दुख को कम करे श्रीमान से आग रहे है कि अपने सर से पहल की जाए तेजस्वी आदव ने केंद्र सरकार पर लगाया रोप कोविड-19 के संक्रवन की दूसरी लहर देश में देखने को मिल रही है रोजाना काई मामले सामने आ रहे है इस बीच मामलों को लेकर और देश की उदासी इन्वेवस था वो देखते वे विवपक्ष ने आवाज उठान अश्चिरो कर दिया है जिसके तहत नेता प्रतेपक्ष तेजस्वी आदव ने अपना बयान जारी करते वे कहाई कोविड-19 के संकट को एक साल बीत किया है लेकिन अब तक केंद्र सरकार ने क्या काम किया है क्या केंद्र सरकार का कोई दायत्व नहीं है अगर नहीं है तो वो क्यों सरकार संभाल रही है इसके साथ इनों ने ये भी सवाल किया है केंदे सरकार ने अब तक किया क्या है health and structure को कितनी मजबूती दी है पीम केर्स फंड का कहा सदूपियोग हुआ है आरोंगे से तू पैप कितना कारगर सा भी थुआ टीका करण की गती कच्वाचाल क्यू है वेंटिलेटर जरूरी दवाओ बेड और संजीरगी की कमी क्यू है बिहार के दो जिलो के दीम से अतिरिक्त प्रभार लिया गया वापस प्रवासी मजदूरों को भी बिहार में रोजगार को लेकर राजुनीती भी शुरू हो गई है जिसके तहती मुखी मंतर नितेश कुमार ने हाली में अपील की थी कि दूसरे प्रांतों में काम करने वाले बिहार के लोग जितनी जल्दी हो सके अपने घर लोटा है उन्हों ने कहा कि कोरोना की पहली लहर के वक्त बिहार सरकार ने प्रवासी मजदूरों को स्थाने स्तर परोजगार उपलप्त कराने की बात कही थी इस वादे का क्या हुआ? सरकार को इसका जवाब देना चुह है सरकार के उदासी इन रवाईय के कारण ही प्रवासी को इस संकट काल में दोबारा पलायन करने की जरूरत पर रही है अब 18 साल से ज्यादा उमर के हर व्यक्ति को दी जाएगी वैक्सीन नरेंदर मोदी के अध्यक्षिता में बैठका उजिन करवाई गया था जिसमें यह फैसला लिया गया है अब एक इमेल पर अस्पताल को सीधे दवा अपूरती की जाएगी इसके लिए अस्पताल को आधार कार्ड उप्चार परचा कोवेड-19 संक्रमित रिपोर्ट की स्कैन कॉपी स्वास्त बभा के राज ओशधी नियंदर के इमेल sdc-bihar-bih.gov.in पर भेशना होगा जिसके बाद ही आप सब मंदित अस्पताल से रेमडी सीवियर की दवा आपूरती कर सकते हैं बिहार में आज से होगी गहों की खरीद बिहार में आज से सभी पैक्सों पर गहों की खरदारी की जाएगी इसके लिए सरकार के स्थर से सारी तयारी पूरी कर ली गई है एक हफते पहले ही पैक्सों के सहकारता विभाग और खादेवम उपभोगता संग्रक्षन विभाग की तरफ से सभी जलों को नरदेश जारी किया जा चुका है खादे और उब भोगता संग्रख्षिन विभाग के सचिव वेने कुमार की माने तो गेहूं की खरीद 15 जुलाई तक होगी सहकारता विभाग के सचिव बंदना प्रैसी ने बताया है कि क्रुशे विभाग के पोर्टल से संबंधित किसानों से गेहूं की खरीद की जारी है इ कोविद 19 की मोजुदा स्थिती को देखते वे जन प्रते निदियों की भूमी को और धायत वेविशे पर आयोजित देश के विधाई निकायों की पीथा सीन अधिकारियों के साथ वर्चिवल बैठक में हिसा लिया और साथ ही उन्हाने कहा कि कोविद 19 की दूसरी लहर के ब भावितों की संख्या लगातार बढ़ती जारी है जिसमें सबस्यादा खराब हालत राजधानी पटना की है पट्टा में बढ़ते संक्रमन को देखते वे आई-एमे ने लोगों से साहता के लिए च्वाली इस विशेचा के डॉक्टरों की सूची जारी कि है जिसमें लोग मुफ्त नौक्ती परामर्ष फोन जिसमें लोग मुफ्त में परामर्ष ले सकते हैं फोन पर परामर्ष लेने का समय दस बज़े सुबह से दिन के बारह बज़े तक है इसके साथ ही शाम चार बज़े से शाम छे बज़े तक कोई भी मुफ्त परामर्ष ले सकते हैं खबरों भारत के इतिहास में आज की तारीक कर्मेमांने चाहती है। गुपिनात मुहन्ती का जन 1914 में आज ही के दिन हुआ था। पत्नी आईपियर के दौरान साथ में है इस दौरान दोनों स्टार खिलाड़ी अपनी पत्नियों के साथ मस्ती करते नजर आ रहे हैं हार्दिक और उनकी पत्नी नताशा अक्सर सोचल मीडिया पर अपने मज़दार वीडियो शेयर करते रहते हैं इसक्रम में एक और वीडियो दोनों ने शेयर किया इस वीडियो में हार्दिक पांडे उनकी पत्नी नताशा, क्रुनाल पांडे और उनकी पत्नी पंकुरिश्वार माव जस्टिन वीवर के गाने पर डांस करते नजर आ रहे हैं जिसके बाद नताशा ने कैप्शन में लिखा जाता हैसे में कई लोग गूगल फोटो पर अपनी फोटो और वीडियो को सेव करते हैं माना जाता है कि कई बार ऐसा होता है कि गलती से अपने गूगल फोटो से ही कई लोग फोटो डिलीट कर देते हैं तो आपको परिश्वान होने की जरुवत नहीं है क्योंकि हम आपको जब आप दोबारा जाकर लाइबरेरी में देखेंगे तो फिर आपको डिलीट हुए फोटो वापस मिल जाएंगे जिसके दहत राजपाल बेटी ने तीन रूबिक क्यूब पजल को कुछ मिन्टों महीं हल कर दिया है उन्हाने ये वीडियो इंस्ट्रग्राम पर कुछ दिन पहले ही शेयर किया था जिसे काफी सरहा जा रहा है इस वीडियो में राजपाल अपनी बेटी हनी के साथ फुरसत के पल बताते नजरार है राजपाल की बेटी के पास तीन रूबिक क्यूब है जोने वो देखते ही देखते हल कर देती है वीडियो को शेर करते वे राजपाल ने लिखा है कि हनी की लेटरस्ट विन मेरी नन्ही जीनियस ने साथ साल की उम्र में ही इस तीन रूबिक क्यूब को हल करना सीख लिया है जो मैं कभी नहीं कर सकता अब आईए जानते हैं सराफव बजार और पिट्रोल डीजल के क्या थे भाव अगर हम सराफव बजार की बात करें तो सोने का भाव 19 अप्रेल को 22 कैरेट के लिए प्रती 10 ग्राम 45,000 रुपे था इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव 68,600 रुपे थ कल हमारे द्वारा पूछे के सवाल का जवाब आप में से बहुत सारी यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था उसके रापका बहुत बहुत हनिवाद आप में से जिन यूजर का कमेंट है में अच्छा लगा है उनके नाम है सीता कुमारी, बबलू सिंग, राम प्रसाद, प्रेखा कुमारी, सूरज कुमार, रवी कुमार, रवेश कुमार, सिधार्थ पासवान, विकी कुमार, आलोक कुमार, राम प्रीद सिंग, मनुरंजन धंश्री कुमारी, सनी कुमार, पियुश मिश्र, आयुश कुमार, अधित कुमार, इसके लाव हमारी टीम को और भी लो आने का फैसला COVID-19 के रोक्ता में कारगर सावित होगा या नहीं अपने ज्वबाब में कॉमेंच करके जरूर बता हैं इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही बिहार की बड़ी खबरों से अब्डेटेड रहने के लिए हमारी यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और ब लाइक और ना भूले धन्यवाद